हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूँ आप सभी का। आशा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। हम लोगों ने अभी तक बौद्ध धर्म से जो भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको कर लिया है। अब हम लोग जैन धर्म में के बारे में सारी जानकारी देखेंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जिन लोगों ने बौद्ध धर्म की वीडियो नहीं देखी है, कमेंट सेक्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा। प्लेलिस्ट में बीपीएससी क्लासेस से भी आपको एक प्लेलिस्ट की वीडियो मिल जाएगी, वहाँ से जाकर आप सारे वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी डिले के हम लोग क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए हैं, आपको बताना है जैन धर्म में कुल कितने तीर्थकर हुए थे। तो देखिए इसका सीधा सीधा आंसर है 24। जी हाँ, 24 तीर्थकर थे और जो आखिरी वाले तीर्थकर थे जिनका नाम है महावीर स्वामी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, पहले तीर्थंकर कौन थे उनका नाम आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना है। एक और बात आप लोगों को लिखनी है, टोटल मैं 25 या 26 क्वेश्चन कराऊंगा, तो 26 में से कितने क्वेश्चन आप लोगों के सही हुए वो नीचे कमेंट करके आप लोग जरूर बताइएगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। जैनियों के पहले तीर्थंकर कौन थे? जी हाँ, जैन धर्म के पहले तीर्थंकर कौन थे, मैंने अभी आप लोगों से पूछा था। तो देखिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऋषभदेव। और अब आप बोलो कि ऋषभदेव तो यहाँ है ही नहीं। जी हाँ, उसका रीज़न भी है, क्योंकि ऋषभदेव का एक और नाम था जिसे आदिनाथ के नाम से जाना जाता है। यानी कि ऋषभदेव का एक और नाम क्या है, आदिनाथ। याद रखिएगा, एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है ऋषभदेव का एक और नाम क्या है, तो आप फटाफट बता दोगे कि ऋषभदेव का एक नाम आदिनाथ भी था। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, निम्नलिखित में से कौन जैन धर्म के असली संस्थापक माने जाते हैं? यानी कि जैन धर्म का असली ओरिजिनल वाला संस्थापक कौन है, फाउंडेशन रखने वाले जो मेंबर हैं वो कौन थे? तो इसका सीधा सीधा जवाब है महावीर स्वामी। जी हाँ, ऋषभदेव पहले थे, लेकिन जैन धर्म को बिल्कुल प्रचार प्रसार करना और इनको पॉपुलैरिटी महावीर स्वामी के कारण ही मिल पाई है। जैन धर्म के बारे में आप जैसे ही सुनते हो आपके मन में क्या आता है, महावीर स्वामी का नाम आता है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। महावीर स्वामी का जन्म कहाँ हुआ था? तो देखिए मैंने बौद्ध धर्म में आप लोगों को बताया था कि कपिल वस्तु के लुम्बिनी में गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था, लेकिन कुंडलग्राम में, याद रखिएगा कुंडग्राम में जो है महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। अब देखिए क्वेश्चन एक और भी पूछा जा सकता है या क्वेश्चन को बढ़ाया जा सकता है, मैंने नहीं बढ़ाया, मैं यही आपको बताने की कोशिश करूंगा। 540 ईसा पूर्व, जी हाँ 540 ईसा पूर्व जो है, एक मिनट, जी हाँ ये देखो 540 ईसा पूर्व जो है कुंडग्राम में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। याद रखिएगा इस बात को। कहाँ पे? वैशाली में। कुंडलग्राम के कहाँ पे? वैशाली में। टू बी प्रिसाइज, अगर जैसे लुम्बिनी है गौतम बुद्ध का तो वैशाली है इनका। याद रखिएगा इन चीज़ों को, कोई भी डाउट हो तो नीचे पूछ लेना है। एक और बात, हम लोग मृत्यु के बारे में अलग से भी पढ़ेंगे, क्वेश्चन उस पर भी होगा, लेकिन इनकी मृत्यु जो है वो पावापुरी में हुई थी। एक्चुअली ऑप्शन था तो मैंने सोचा कि आपको यहीं पे जो है उसके बारे में जानकारी दे दूँ। मृत्यु जो है वो कहाँ हुई थी? पावापुरी में इनकी हुई थी। कब? चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व में। मैं फिर से एक बार बता दूंगा जब वहाँ पे हम लोग जाएंगे, ताकि आपको फिर से एक बार रिकॉल चीज़ें हो जाए। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर फाइव, महावीर का जन्म किस क्षत्रिय गोत्र में हुआ था? देखिए अगर आपने गौतम बुद्ध के बारे में पढ़ा था तो देखिए शाक्य, जी हाँ, महावीर स्वामी का जो क्षत्रिय गोत्र है वो अभी हम लोग पढ़ेंगे, लेकिन ये जो शाक्य है ये बुद्ध का, गौतम बुद्ध का जो ये था गोत्र था, गोत्र था, याद रखिएगा इस बात को। अब देखिए इसका राइट आंसर क्या है? इसका जो राइट आंसर है दोस्तों वह हो जाएगा ग्रातिक। यहाँ पे देखो ऑप्शन डी में आपको दिखेगा ग्रातिक कुल के क्षत्रिय गोत्र में महावीर स्वामी का जन्म हुआ था। एक और बात याद रख लीजिए, रख लेना है, इनके बचपन का नाम, महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था? एक मिनट, महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या था? वर्धमान था। वो अभी आगे हम लोग भी पढ़ेंगे। और गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। चलिए आगे देख लेते हैं। महावीर की माता का नाम क्या था? देखिए मैं आप लोगों को फिर से एक बार रिकॉल करा देना चाहता हूँ, गौतम बुद्ध के माता का नाम था प्रजापति गौतमी, जो कि उनकी सौतेली माँ थी, जिन्होंने जो है उनको पालन पोषण करके आगे बढ़ाया था। फिलहाल यहाँ जो राइट आंसर है, महावीर स्वामी के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं। महावीर स्वामी की माता का नाम था त्रिशला। क्या था? त्रिशला। बचपन का नाम सिद्धार्थ, और इनकी पत्नी का नाम क्या था? यशोदा। और इनके पिता का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। सिद्धार्थ महावीर स्वामी के पिता का नाम था, याद रखिएगा। सिद्धार्थ गौतम बुद्ध के बचपन का नाम और महावीर स्वामी के पिता का नाम था। अब इनकी बेटी का नाम जो था अनुजा प्रियदर्शनी, यहाँ से आप लिख लीजिए इसे, ये इनकी बेटी थी। और यशोदा जो थी इनकी पत्नी थी। ये भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, तो इनको जरूर आप ध्यान में रखिएगा। और अभी आपको लग रहा है कि सब कुछ आसानी से हो रहा है, लेकिन देखना आप कंफ्यूज कर जाओगे, तो इनको अच्छे से आपको अपने दिमाग में फिट कर लेना है। अनुजा प्रियदर्शनी इनकी बेटी थी, लेकिन माता का नाम क्या है? त्रिशला। ऑप्शन ए आपका क्या होगा? करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। महावीर की मृत्यु कहाँ हुई थी? मैंने आपको बताया था पावापुरी में महावीर स्वामी की मृत्यु हो गई थी। तब उन, उनकी आयु क्या थी? चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व। चार सौ अड़सठ ईसा पूर्व कहाँ पे हुई थी? पावापुरी में। याद रखने लेना है इन चीज़ों को। पावापुरी किस राज्य में स्थित है नीचे कमेंट करके आप लोग बताइएगा। आप लोगों के लिए मैंने होमवर्क छोड़ा। आगे देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये रहा, महावीर का मूल नाम क्या था? मैंने बोला आप लोगों को बताया भी था, महावीर स्वामी के मूल नाम या फिर बचपन का नाम जो था वो क्या था? वर्धमान, यानी कि बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा, B is the right answer. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, जियो और जीने दो किसने कहा था? गौतम बुद्ध ने, महावीर स्वामी ने, महात्मा गांधी ने या विनोबा भावे में, विनोबा भावे ने? तो देखिए जियो और जीनो, जीने दो को महावीर स्वामी ने बताया था। महावीर स्वामी ने क्या कहा था कि जियो और दूसरे को भी जीने दो, यानी कि बीस का क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा। आप लोग से रिक्वेस्ट है, अगर आपको इसकी पार्ट टू चाहिए होगी तो नीचे पार्ट टू जरूर कमेंट कीजिएगा। अगर आप वीडियो यहाँ तक देख लियो तो मुझे पता चलेगा कि आप लोगों को इसका पार्ट टू भी चाहिए होगा, तो नीचे कमेंट करके आप लोग बता दीजिएगा। जैन धर्म में पूर्व ज्ञान के लिए क्या शब्द दिया गया है, यानी कि पूर्ण ज्ञान जिसको प्राप्त हो जाएगा उसे क्या कहा जाएगा। देखिए पूर्ण ज्ञान की प्राप्ति को कैवल्य कहा गया है। क्या कहा गया है? कैवल्य। याद रख लेना है इस चीज़ को, बहुत बार एग्जाम में ये मेनी टाइम्स पूछा जा चुका है कैवल्य। लेकिन निर्वाण जो है मृत्यु को कहा गया है, अगर किसी को मृत्यु प्राप्त हो गई तो उसे निर्वाण कहा जाता है। हम लोगों ने बौद्ध धर्म में जब पढ़ा था इन चीज़ों को तो वहाँ पे ये बातें आई थी। महावीर और बुद्ध दोनों ने किसके शासनकाल में उपदेश दिया था? ये क्वेश्चन मैंने आपको बौद्ध धर्म के समय भी पढ़ाया था। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिंबिसार। और एक और बात याद रखना है, महावीर स्वामी के जो हैं बिंबिसार रिश्तेदार भी थे, I mean ये इनका इनके बीच में क्या था, रिलेशन भी था। ये जो है फैमिली में मैटर में, में भी इन्वॉल्व थे ये दोनों। और महावीर स्वामी और बौद्ध के समकालीन कौन थे? बिंबिसार। ये क्वेश्चन बहुत बार आता है, समकालीन या फिर किसके शासनकाल में गौतम बुद्ध और महावीर दोनों ने उपदेश दिए हैं, तो Bimbisara is the right answer. फिलहाल ये देखो, ये मैं लिख देता हूँ, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से कौन सबसे पूर्वकालिक जैन धर्म कहलाता है? देखिए आपको बताना है कि सबसे पूर्वकालिक क्या कहा जाता है, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चौदह पूर्व, यानी कि डी के साथ आपको जाना था। फिलहाल हम लोग जाएंगे अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? जैन साहित्य को क्या कहा जाता है? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या है? Agama. Agama is the right answer. और त्रिपिटक जो है वो बौद्ध धर्म के बारे में बात करता है। कौन? बौद्ध धर्म के बारे में। तो बौद्ध धर्म हम लोगों ने पहले पढ़ रखा है, लिंक में आपको कमेंट में जो है लिंक दे दिया गया है वीडियो को, वहां से देख सकते हो, चाहो तो डिस्क्रिप्शन से भी या फिर प्लेलिस्ट से भी। अब आगम के बारे में बात करते हैं। ये जैन साहित्य का जो है क्या है, साहित्य है, जिसे आगम कहा जाता है। एक और बात याद रखना है, इसमें टोटल बारह अंक हैं। कितने अंक हैं? बारह अंक हैं। याद रखिएगा, एग्जाम में ये बार-बार पूछ ही लिया जाता है। फिलहाल पूछेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, भगवान महावीर का प्रथम शिष्य कौन था? यानी कि महावीर स्वामी के प्रथम शिष्य का नाम आपको बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर, इनके दामाद का नाम क्या था? जमाली, जो कि इनके प्रथम शिष्य थे। और इनकी पत्नी का नाम क्या था? यशोदा। और इनकी बेटी का नाम अनोजा प्रियदर्शनी था। याद रखिएगा इन चीज़ों को, बार-बार एग्जाम में ये रिपीट होते रहते हैं। महावीर स्वामी से ही जैन धर्म के बारे में ज़्यादा पूछा जाता है। स्यादवाद किसका सिद्धांत है? किस धर्म का सिद्धांत है स्यादवाद? तो देखिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? जैन धर्म। ये तो अभी आपको इजी लग रहा है, लेकिन एग्जाम में ना आप डाउट में रह जाओगे कि ये किसका है। स्यादवाद जो है जैन धर्म का क्या है, सिद्धांत है। फिलहाल हम लोग पढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। देखो क्वेश्चन नंबर 16 में क्या बातें कही गई है। त्रिरत्न सिद्धांत, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन, सम्यक आचरण। जिस धर्म की महिमा है उसे क्या कहा जाता है? सम्यक ज्ञान यानी कि सही सही सात्विक ज्ञान होना जरूरी है। आई I mean mean, चोरी, छल, किसी का ताला तोड़ लेना, ये सब ज्ञान नहीं होना चाहिए। सम्यक दर्शन यानी कि आप जिस चीज़ों को देख रहे हो, सोच रहे हो, मन में कोई भी गलत विचार नहीं आने चाहिए। सम्यक आचरण यानी कि आपको व्यवहार भी सबके साथ अच्छा ही करना है। ये सारी बातें आपको कहाँ मिलेगी? ये सारी बातें आपको जैन धर्म यानी कि ऑप्शन ए में मिल जाएगा। चलिए फिलहाल हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 17, जैन समुदाय में प्रथम विभाजन के श्वेतांबर सम, जो संप्रदाय थे उनके संस्थापक कौन थे? तो देखिए ये क्वेश्चन ना बहुत बार एग्जाम में आ चुका है। इसका राइट आंसर हो जाएगा स्थूलभद्र। अब देखिए श्वेतांबर और एक दिगंबर में ये बटा था, तो दिगंबर जो संप्रदाय थे उनके अध्यक्ष का नाम भद्रबाहु था, जिनके बारे में भी आगे भी हम लोग पढ़ेंगे। तो फिलहाल आगे बढ़ लेते हैं हम लोग। प्रथम जैन संगीति का आयोजन कहाँ हुआ था? देखिए क्वेश्चन क्या पूछेगा एग्जाम में कि कब हुआ था, तो आपको बताना है 322 ईसा पूर्व में हुआ था। कब हुआ था पहला? 322 ईसा पूर्व में। और अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, दिगंबर और श्वेतांबर दो संप्रदाय में ये विभाजित हो गया था। इसी संगीति के बाद जो है ये विभाजित हुआ था। और क्वेश्चन में ये भी पूछा जा सकता है कि आयोजन किसके शासनकाल में किया गया, जैन संगीति का। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य। क्या हो जाएगा? चंद्रगुप्त मौर्य। याद रखिएगा चंद्रगुप्त मौर्य के समय में ही प्रथम जैन संगीति का आयोजन हुआ था। कब हुआ था भाई? 322 ईसा पूर्व में। कहाँ हुआ था ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको याद रखना है पाटलिपुत्र में। कहाँ हुआ है भैया? पाटलिपुत्र में। ये भी एग्जाम में पूछा जाता है। 1 2 3, एक के साथ 3 फ्री मिल गए आपको। चलिए फिलहाल आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, द्वितीय बौद्ध I mean Jain संगति का जो है आयोजन कहाँ हुआ था, जगह का नाम आपको बताना है। तो बल्लभी जो कि कहाँ है, गुजरात में है। याद रखिएगा, कभी-कभी गुजरात भी ऑप्शन दे दे तो आपको डरने की जरूरत नहीं है। गुजरात में द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन हुआ था। कब भैया? 512 ईस्वी में। कब हुआ था? 512 ईस्वी में। अब देखिए एग्जाम में यह भी पूछ लिया जाता है किसके शासनकाल में, तो आपको याद रखना है कुमार गुप्त के शासनकाल में। किसके शासनकाल में? कुमार गुप्त के शासनकाल में। चलिए आगे बढ़ लेते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, क्वेश्चन नंबर 20, जैन साहित्य का संकलन किस भाषा और लिपि में किया गया है? भाषा का भी नाम बताना है, लिपि का भी नाम बताना है। तो देखिए इसका राइट आंसर हो जाएगा प्राकृत, यानी कि प्राकृत भाषा में इसका संकलन हुआ है और लिपि का नाम है अर्धमागधी, यानी कि ए के साथ आपको बढ़ना था। और बौद्ध के बारे में अगर पूछ लिया जाए तो पाली आपको याद रखना है।
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, अनुव्रत शब्द किस धर्म से जुड़ा हुआ है? अनुव्रत की अगर हम लोग बात करें तो ये है राइट आंसर जैन धर्म। अनुव्रत जो है वो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। फिलहाल जाएंगे ट्वेंटी टू की ओर। महावीर की मृत्यु के बाद जैन संघ का अगला अध्यक्ष कौन हुआ? तो देखिए टोटल ग्यारह लोग थे जिसमें से एक ही जीवित बचा था, जो कि जैन संघ की स्थापना के समय ग्यारह लोग थे, उनमें से एक जीवित बचा और वही अगला अध्यक्ष यहाँ पे घोषित हुआ था। उसका नाम क्या था? उसका नाम था सुधमन। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ये याद रख लीजिएगा। अकेला जीवित व्यक्ति था। क्वेश्चन ये भी ट्विस्ट करके पूछ लिया जाता है। जैन ग्रंथ कल्प सूत्र की रचना किसने की थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कल्प सूत्र की रचना किसके द्वारा की गई थी? तो यही है भद्रबाहु, जिसने दिगंबर संप्रदाय की स्थापना की थी। श्वेतांबर का किसी और ने किया था, आपको याद होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। जैन तीर्थकर पार्श्वनाथ द्वारा प्रतिपादित चार महाव्रतों में महावीर स्वामी ने पांचवें महाव्रत के रूप में क्या जोड़ा? सबसे पहले चार के बारे में पढ़ लेते हैं, चार क्या क्या है। सबसे पहला है अहिंसा, यानी कि किसी के साथ मारपीट नहीं करना है, झगड़ा नहीं करना है, पहली बात। दूसरा है हमेशा सत्य बोलना है, जो कि अभी के समय में दोनों नहीं हो रहे हैं, सत्य बोलना है। तीसरा है अपरि, एक मिनट में पहले लिख लेता हूँ, अपरिग्रह, मतलब कि आपको ज़रूरत से ज़्यादा खाने से पहनने के अलावा कोई और चीज़ की ज़रूरत होती है उसे परित्याग करना, यानी कि ज़रूरत से ज़्यादा संपत्ति का जो है अर्जन करने की ज़रूरत नहीं है। जितने में आप खुश हो, खा सकते हो, पहन सकते हो, उतनी, मतलब ऐसे आप समझ लो कि ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ों को एकत्रित करने की मनाही है जैन धर्म में। आखिरी क्या है? असत्य, यानी कि चोरी नहीं करना है, चोरी नहीं करना है। ये सारी बातें कहाँ पे? जैन धर्म में बताई गई है। तो पांचवें के रूप में जो पार्श्वनाथ थे उन्होंने क्या जोड़ा था? सॉरी, महावीर स्वामी ने क्या जोड़ा था? इन लोगों ने चार जोड़ रखे थे, उन्होंने ब्रह्मचर्य को जोड़ दिया, यानी कि ब्रह्मचर्य का भी पालन करना अनिवार्य कर दिया गया था। किसमें? जैन धर्म में। चलिए आगे बढ़ते हैं। महावीर स्वामी के भिक्षु संघ की प्रधान कौन थी? उनका नाम आपको बताना है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा चंदना, सी इसका राइट आंसर होगा, याद रख लीजिएगा, त्रिशला मत मार देना, ठीक है। चलिए, प्रसिद्ध दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध दिलवाड़ा का जैन मंदिर कहाँ स्थित है? ये राजस्थान में स्थित है। और आपको देखिए ऑप्शन भी देखो, सारे राजस्थान के ही शहरों के नाम आपको दिखाई दे रहे होंगे, लेकिन ये तीनों ऑप्शन इनकरेक्ट है। सही आंसर है आपका माउंट आबू। कौन सा राइट आंसर है? माउंट आबू। अब जाते जाते मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूं कि आप लोगों को नीचे ना कमेंट करके महावीर स्वामी के बचपन का नाम, महावीर स्वामी के पिता का नाम, महावीर स्वामी के दामाद का नाम और इनकी माता जी का नाम आप लोगों को नीचे कमेंट सेक्शन में लिख देना। ये चार क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए होमवर्क छोड़ा। आपने कितनी पढ़ाई करी और कितने चीज़ों को अपने माइंड में फिक्स करके रखा है, नीचे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अपने दोस्तों रिश्तेदारों तक इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और उन तक ये जो इन्फॉर्मेटिव क्लास है वो ज़रूर पहुँचा दें।
चलिए इसी तरह से क्लासेस आती रहेगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लेलिस्ट को चेकआउट करते रहिएगा, वहाँ पे क्लासेस अपडेट होते रहेगी। नए हो, पहली बार चैनल पे आए हो, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, घंटे वाला बटन दबा देना है और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर देना है। Thank you so much.